डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। बच्चों, ये Class 6 का ज्योग्राफी है, S S T social science book है और ये Ch 2 है जिसमें ग्लोब का लेटीट्यूड और लॉन्गिट्यूड के बारे में बतलाया गया है। तो बेसिकली मैं आप लोगों को इस वीडियो में इसका जो Short Ques Ans है उसको मैं Solve करूंगा। तो थोड़ी बहुत चैप्टर के बारे में हम लोग जान लेते हैं, आपको थोड़ी ऊपरी नॉलेज मैं दे देता हूँ। लाइन बाय लाइन करके मैं आपको पढ़ा नहीं रहा हूँ, लेकिन फिर भी थोड़ी बहुत जानकारी होनी चाहिए। तो लेटीट्यूड बेसिकली आप समझ लीजिए, लेटीट्यूड और लॉन्गिट्यूड। तो लेटीट्यूड जिसको अक्षांश बोला जाता है हिंदी में और लॉन्गिट्यूड को देशांतर बोला जाता है। तो लेटीट्यूड जो होता है उससे हमारी पृथ्वी को अलग-अलग पार्ट्स में बांटा गया है। जैसे कि उसका जो बीच वाला लाइन होता है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए यहाँ पे दिखाया गया है, ये बीच वाला लाइन जो 0 डिग्री पे दिखाया गया है, तो इसको कहा जाता है इक्वाइटर। तो ये कई जोन में बटा हुआ है, 1 2 3, इस तरह से ये अलग-अलग जोन में बटा हुआ है। तो फर्स्ट जोन जो होता है टोरिड जोन होता है, जिसको हिंदी में बोला जाता है उष्णकटिबंध, जो सबसे ज़्यादा हीट होता है, सबसे ज़्यादा गर्म होता है। तो इक्वाइटर ये जो लाइन है, तो ये एरिया जो होता है इस पर सबसे ज़्यादा गर्मी पड़ता है। तो यहाँ ये पीले कलर का दिखाया गया है। उसके बाद इसके आगे जो दिखाया गया है उसको बोला जाता है समशीतोष्ण, जिसको Arctic circle tropic of cancer ये लाइन का नाम दिया हुआ है, 23.5 डिग्री नॉर्थ, इसका नाम है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। उसके बाद उसके आगे जो है इस लाइन को ये सर्कल जो दिया हुआ है तो ये आर्कटिक सर्कल कहा जाता है। नीचे में उसी तरह का दिया हुआ है, एक लाइन यहाँ पे दिया हुआ है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, इसका जो यहाँ पे कैंसर लाइन दिया हुआ है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, उसी के इक्वल में दिया हुआ है, लेकिन ये साउथ में है, ये नॉर्थ में है। तो ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन हो गया, जिसको मकर रेखा कहा जाता है हिंदी में, और इसको कर्क रेखा कहा जाता है। तो इसके आगे जो है ये टेम्परेट जोन, मतलब हो गया कि समशीतोष्ण, मतलब वहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंड भी नहीं और बहुत ज़्यादा गर्मी भी नहीं, इस तरह का एरिया होता है। ये एरिया जो आपको पिंक कलर में दिखाया गया है, ऑरेंज कलर में, और उसके बाद जो ये ब्लू कलर में दिखाया गया है, यहाँ साउथ फ्रिड जोन और यहाँ पे नॉर्थ फ्रिड जोन और साउथ फ्रिड जोन दिखाया गया है। तो ये बिल्कुल ही ठंड प्रदेश होता है, जिसको शीत कटिबंध कहा जाता है। और ये नॉर्थ पोल हो गया, ये साउथ पोल हो गया। इस तरह से पृथ्वी के बारे में हम लोग थोड़ी जानकारी यहाँ प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ पे दिया हुआ है heat zones of the earth, तो ये एरिया जो टोरिड जोन होता है वो सबसे हीट जोन होता है। और उसके बाद टेम्परेट जोन दिया गया है, जिसको समशीतोष्ण कहा जाता है। तो यहाँ पे बतलाया गया है बिटवीन 23 एंड सिक्स, 23 and north and 66, इस तरह से बतलाया गया है। उसके बाद फ्रीज जोन बतलाया गया है जो शीत कटिबंध होता है। तो लास्ट में जो है 66.5 डिग्री से आगे बिल्कुल पोल तक जो होता है, एंड द नॉर्थ पोल इतना, तो पोल तक जो होता है वहाँ पे मिनिमम हीट, मतलब बहुत कम गर्मी होती है और बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है, और वहाँ पे हमेशा बिल्कुल बर्फ़ जमा रहता है। इस तरह का एरिया है। इसके आगे पता कर लेते हैं।
इसके बाद यहाँ पे लॉन्गिट्यूड्स दिया हुआ है, जिसको देशांतर कहा जाता है, और ये इमेजिनरी लाइन, ये भी मतलब काल्पनिक लाइन है, और ये जो है टाइम को कहाँ पे कितना समय होगा इसके बारे में बतलाता है। तो यहाँ पे दिया हुआ है प्राइम मेरिडियन, जिसको हम लोग टाइम में बोलते हैं पी एम ए एम बोलते हैं, उस तरह से प्राइम मेरिडियन का शॉर्ट फॉर्म होता है पी एम। तो यहाँ पे एक लाइन मान लिया गया है ग्रीनविच, उसका नाम है, ये नियर लंदन, ये लंदन में है और ये एक प्रयोगशाला है। तो जहाँ पे इमेजिनरी लाइन माना गया है, दुनिया का सबसे स्टैंडर्ड टाइम जो होता है उसके लिए लॉन्गिट्यूड वहाँ से गुजरता है, इस तरह से माना जाता है। तो ये जो लेटीट्यूड लाइन होता है वो यहाँ से उसकी लंबाई जो होती है सेम होती है, वो यहाँ से चलेगा नॉर्थ पोल से साउथ पोल की ओर। तो ये जो पोल की ओर जब जाता है तो उसकी दूरी जो है घटते जाती है और पोल पे जाके जीरो हो जाती है, मतलब आपस में वो लाइन जो है एक दूसरे से मिल जाते हैं। तो ये लाइन जितने भी हैं अर्थ में वो 360 है। तो इस तरह से इसको टाइम डिवाइड किया जाता है सभी देशों में। तो जो जितना ज़्यादा फैला रहता है जो देश, तो उसमें टाइम जोन जो होता है अलग-अलग टाइम जोन, मतलब कई सारा टाइम जोन उसको यूज़ करना पड़ता है। तो सबसे ज़्यादा टाइम जोन जो है रसिया को यूज़ करना पड़ता है, 11 टाइम जोन। इसके अलावा अमेरिका जो है उसको 4 टाइम जोन यूज़ करना पड़ता है। हमारे इंडिया में तो एक ही टाइम जोन है। इंडिया में यहाँ भी एक स्टैंडर्ड लाइन माना गया है। The standard meridian of India is 82 and half east. इस जो है ये डिग्री इसको माना गया है running close to Naini Allahabad. Allahabad से होकर ये लाइन गुजरती है। इमेजिनरी लाइन है, आपको लाइन कहीं भी पृथ्वी पे दिखाई नहीं जाए, दिखाई नहीं देगा, आप मतलब इसको मान लिया गया है टाइम को सूटेबल करने के लिए। तो local time on this meridian is the standard time for the whole country. पूरे देश के लिए इसको एक समय मानक मात्रक मान लिया गया है और इसको कहा जाता है इंडियन स्टैंडर्ड टाइम, शॉर्ट में आईएसटी कहा जाता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन में भी आगे दिया हुआ है, इसलिए मैं आपको यहाँ पे बतला दिया हूँ। और आगे देखते हैं, यहाँ पे पूरे चैप्टर का जो समरी दिया हुआ है, अंटार्कटिक सर्कल कौन सा होता है, तो अंटार्कटिक सर्कल जो होता है sixty six and half south जो पोल की ओर होता है, तो इस डिग्री पे इस लाइन को हम लोग पढ़ते हैं और वहीं पे होता है ये आर्कटिक सर्कल। तो यहाँ पे एक ही जैसा नाम दिया गया है, इसको याद रखने में आपको थोड़ी सी परेशानी हो सकता है। ये साउथ में है और ये उतना ही डिग्री पे है नॉर्थ में है। इक्वेटर जो इमेजिनरी लाइन बिल्कुल बीच में होता है और अर्थ को दो भाग में डिवाइड करता है, northern hemisphere and the southern hemisphere, ये दो भाग में डिवाइड करता है। फ्रीज जोन जिसको शीत कटिबंध बोलते हैं, और ये 66 एंड हाफ डिग्री से पोल की तरफ होता है, जो बिल्कुल ही ठंड होता है और वहाँ पे बर्फ़ जमी रहती है। ग्रीनविच मीन टाइम जो पूरी दुनिया का प्राइम मेरिडियन टाइम को मापने के लिए इसका यूज़ किया जाता है, ग्रीनविच मीन टाइम, जिसको शॉर्ट में जीएमटी कहा जाता है। उसके बाद ग्रिड हो गया, तो ग्रिड जो होता है वो नेटवर्क होता है लॉन्गिट्यूड और लेटीट्यूड का। उसके बाद इंडियन स्टैंडर्ड टाइम जिसको आईएसटी कहा जाता है, द लोकल टाइम इतना डिग्री लॉन्गिट्यूड पे हमारा जो है Standard time, Indian standard time है। उसके बाद इंटरनेशनल डेट लाइन, ये 180 डिग्री और 180 डिग्री जहाँ पे मीट करता है ईस्ट एंड वेस्ट, तो उसको इंटरनेशनल डेट लाइन बोला जाता है। लेटीट्यूड, तो लेटीट्यूड आपको समझना है कि वो जो हॉरिजॉन्टल लाइन होता है उसको लेटीट्यूड कहा जाता है। लेटीट्यूड सिंपली याद रखने का तरीका है, लेटीट्यूड मतलब लेटा हुआ लाइन, लेटा हुआ मतलब क्षितिज जिसको बोला जाता है, या हॉरिजॉन्टल कह सक-, कह सकते हैं इसको। उसके बाद लॉन्गिट्यूड मतलब वर्टिकल लाइन, जो खड़ी लाइन होती है, परपेंडिकुलर खड़ी लाइन, तो इसको लॉन्गिट्यूड को आप याद रख सकते हैं। उसके बाद local time, at any point of the earth surface calculate by considering noon local time, मतलब 12 बजे का समय को देखकर जो अन-, समय का पता लगाया जाता है उसको लोकल टाइम कहते हैं। When the sun reaches the highest point in the sky, बिल्कुल बीचों बीच सूरज जब पहुंच जाता है तो पता चलता है कि उतना 12 बजे का टाइम है ये। उसके बाद prime meridian, the imaginary line, तो 0 डिग्री लॉन्गिट्यूड जो ग्रीनविच लाइन है उसी को प्राइम मेरिडियन लाइन कहा जाता है। Standard time, the local time of particular longitude adopt as a uniform time for the whole country. तो किसी एक देश के लिए एक लाइन को चूज कर लिया जाता है और उस देश के लिए वही स्टैंडर्ड टाइम, अ, लॉन्गिट्यूड कहलाता है। टेम्परेट जोन, तो इक्वेटर से 23 and half degree south and north ये जो होता है उसको टेम्परेट जोन कहते हैं। उसके बाद टाइम जोन, तो टाइम जोन लॉन्गिट्यूड के अनुसार स्टैंडर्ड लॉन्गिट्यूड के अनुसार जो है रखा जाता है टाइम। तो पूरे टाइम जोन जो है वो पूरे विश्व में 24 टाइम जोन है। टोरिड जोन, टोरिड जोन सबसे हीट जोन होता है। टेम्परेट जोन होता है वो बीच में होता है, ना ज़्यादा हीट और ना ज़्यादा और ना ज़्यादा कोल्ड। तो ये जिसको समशीतोष्ण कटिबंध कहा जाता है और टोरिड जोन को उष्ण कटिबंध कहा जाता है। और ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के बीच में आता है। यहाँ पे दिया हुआ है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, तो tropic of Cancer 23 and half degree north मतलब ऊपर की ओर होता है, और tropic of Capricorn 23 and half degree south मतलब नीचे की ओर होता है। ये मैं पहले ही दिखा चुका हूँ। अब यहाँ पे हम लोग सॉल्व करते हैं, एमसीक्यू दिया हुआ है सबसे पहले, तो मैं यहाँ पे टिक लगा देता हूँ। The local time of 82 and 3 days 30 days E longitude is known as. तो इस टाइम से ये जो है इंडिया का स्टैंडर्ड टाइम लाइन है, स्टैंडर्ड टाइम जोन है, तो ये जो है इंडियन स्टैंडर्ड टाइम हो जाएगा, ये बी नंबर में, तो इसको टिक लगा देते हैं। The latitude of tropic of Cancer is, तो कैंसर जो है वो ऊपर की ओर है, तो ऊपर मतलब हो गया, अ, नॉर्थ की ओर, तो 23 एंड हाफ नॉर्थ, तो ये होगा इसका आंसर, इसको टिक करते हैं। The standard meridian of India passes through, तो स्टैंडर्ड मेरिडियन जो इंडिया का है वो किससे होकर गुजरा है, तो इलाहाबाद से होकर गुजरा है, तो इसको कर देते हैं tick.
और dash helps to calculate the local time of a place. तो कौन मदद करता है यहाँ पे, लेटीट्यूड, इक्वाइटर, प्राइम मेरिडियन या, तो इसका आंसर हो जाएगा लॉन्गिट्यूड। तो लॉन्गिट्यूड मदद करता है, तो इसको कर देते हैं। The length of the latitudes gradually dash from the equator to the poles. तो लेटीट्यूड का डिक्रीज होते जाता है, घटते जाता है। तो यहाँ पे डिक्रीज मतलब घटना होता है, तो इसको हम टिक कर देते हैं। तो यहाँ पे जिस प्रकार से बतलाया गया है, आप हिंदी वर्जन का किताब में भी जैसे कि मैंने बतलाया है, इसको सुनकर देखकर अगर कहीं भी इसका ऑप्शन जो है इधर उधर दिया हुआ है तो आप उसको मैनेज कर सकते हैं, बाकी ऐसा ही होगा। अब नेक्स्ट लेते हैं ट्रू फॉल्स में। यहाँ पे फर्स्ट में दिया हुआ है the prime meridian divides the earth into the northern and the southern hemisphere. तो ऐसा नहीं है, प्राइम मेरिडियन इसको नॉर्थन या साउथर्न हेमिस्फीयर में नहीं बांटता है, तो ये फॉल्स हो जाएगा। तो यहाँ पे लिखते हैं फॉल्स, ये हो गया फॉल्स। और नेक्स्ट क्या दिया हुआ है, the latitude of the Tropic of Cancer is 23 and half north. North का मतलब होता है ऊपर की ओर, तो ये ऊपर की ओर ही होता है, तो इसको ट्रू कर देते हैं, यहाँ पे हो जाएगा ट्रू। ये हो गया। आपको मैं बतला दूं कि हिंदी वर्जन के बुक में सेम टू सेम यही दिया हुआ है, इसीलिए आप इसको आराम से लगा सकते हैं। Only longitudes help us to locate any place on the earth. तो किसी भी जगह को पृथ्वी में दिखाने के लिए सिर्फ लॉन्गिट्यूड ही यूजफुल है, मतलब हेल्प करता है, ऐसा नहीं है। लॉन्गिट्यूड और लेटीट्यूड दोनों हेल्प करता है। तो इसका मतलब क्या होगा, ये होगा फॉल्स, तो इसको फॉल्स कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे the meridian of 180 degree east and 180 degree west is the same line known as the international date line, तो ये बिल्कुल सही है, तो इसको हम ट्रू कर देते हैं। ये हो गया। The Indian Standard Time is ahead of GMT by five and half hours. Ahead मतलब आगे, तो जीएमटी ग्रीनविच के टाइम से हमारा हिंदुस्तान का टाइम जो है वो 5 घंटा आगे चलता है, तो ये भी बिल्कुल सही है, तो इसको हम करते हैं ट्रू। ये हो गया। अब एक है मैच द कॉलम्स, तो इसको हम लोग कंप्लीट कर लेते हैं। फर्स्ट में दिया हुआ है network of parallels of latitude and meridian of longitude. तो इन दोनों का जो है जब मिलाते हैं हम लोग तो क्या बनता है, जैसे मतलब लॉन्गिट्यूड और लेटीट्यूड जो एक साथ जब बनता है तो बन जाता है ग्रिड, एक जाल की तरह बन जाता है। तब हम लोग इसको यहाँ से मिलाते हैं, इसको बी नंबर में जाएगा। ये हो गया। The place where the prime meridian passes through, तो प्राइम मेरिडियन कहाँ से पास किया है, तो ग्रीनविच से पास किया है। तो इसको हम 2 नंबर को ई से मिलाते हैं, इसको यहाँ मिलाते हैं, उसके बाद the standard meridian of India which shows the Indian standard time, तो उसका लॉन्गिट्यूड क्या है, ये है इंडिया का स्टैंडर्ड टाइम के लिए लॉन्गिट्यूड 82 डिग्री एंड 82 एंड हाफ डिग्री है। तो इसको हम मिलाते हैं डी नंबर से। उसके बाद the zone between the Arctic circle and the north pole, तो उसको क्या कहा जाता है, कहा जाता है फ्रीज जोन, शीत कटिबंध कहा जाता है। तो इसको यहाँ से मिला देते हैं सी नंबर में। और एक लास्ट बन बच गया, an imaginary line running parallel to the equator, तो उस इमेजिनरी लाइन को क्या कहते हैं, मतलब जो पैरेलल चलता है इक्वाइटर के साथ साथ, तो उसको बोला जाता है लॉन्ग लेटीट्यूड बोला जाता है। तो यहाँ पे एक ऑप्शन बचा हुआ है, इसको हम डाल देते हैं यहाँ पे। ये हो गया कंप्लीट। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 4 नंबर में शॉर्ट क्वेश्चन आंसर दिया हुआ है, तो इसको और ये लॉन्ग क्वेश्चन आंसर क्वेश्चन जो है इसको मैं नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करूंगा। और इसमें और नीचे में दिया हुआ है एक पजल दिया हुआ है जो कि हिंदी वर्जन के बुक में नहीं दिया हुआ है, तो आगे का जो वीडियो है इसमें आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में आंसर मिल जाएगा। तब तक अभी आप शॉर्ट क्वेश्चन जितने हैं उसको आप सॉल्व कर लें। तो लॉन्ग क्वेश्चन आंसर के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो पे चलेंगे। अगर हमारा वीडियो हेल्पफुल होता है तो आप हमारे वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और नेक्स्ट सोल्यूशन के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो पे चलते हैं।